हेलो एव्रिवन, वेलकम टू सक्सवित राय अकेडमी 9 नॉवंबर 2023 के धैनिक जागरन के राष्टे संस्क्रण को आज किस वीडियो में डिस्कस करेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहली निउस हम ले रहे हैं केंद्र ने दिल्ली के और इवन फार्मूले को किया है खारिज तेकि वायू प्रदूसर्ण की खतरनाग इस्तिती से जूज रही दिल्ली में राज सरकार की और से प्रस्तावित और इवन फार्मूले को केंद सरकार ने खारिज कर दिया है इसकी जगा कृतिम बारिस जैसे दूसरे विकल्पों को आज माने का सुझाओ दिया गया है इसके साथ ही राजियों को वायू प्रदूसर्ण के खिलाफ छड़ी इस मोहीम में पुलिस को उतारने की निर्देस दिये गया है बैठक में वन एवं पर्यवरन मंत्राले की सचीव लीना नंदन, क्रशी, उर्जा और सहरी विकास मंत्राले के सचीवों के अतरिक्त, पंजाब, हर्याना और उत्तर प्रदेस सहित, सभी परोसी राजियों के मुख सचीवों वर डीजीपी, प्रदूसर्ण बोर्ड से जुड सभी राजियों ने अपने अपने प्रस्ताव भी दिये हैं, दिल्ली ने इस दोरान और इवन फार्मूले को लागू करने का प्रस्ताव रखा, जिसे कैबिनेट सचीव ने यहां कहते हुए खारिज कर दिया कि यह उप्यूक्त नहीं है, और AQI का अगर हम यहां पर रेट है, जबकि होना चाहिए 400, 400 खत्रा पेहद ही गंभीर माना जाता है, उसमें अगर प्लस मामला चल रहा है तब तो इस्तिती बहुत ही गंभीर है, नेक्स्ट न्यूस पर आते हैं, लोगपाल ने महुआ के खिलाफ CBI जांच का दिया आदिस, दिकि भाजपा सांसत जो निश CBI को सबसे पहले अदानी समू द्वारा कतिक कोईला घुटाले की जाच के लिए प्रात्मे की दर्च करनी चाहिए, निशिकांत ने कुछ दिन पहले मोहत्रा पर उपहार लेकर कारोबारी दर्शन हीरा नंदानी के इशारे पर अदानी समू और प्रधान मंतिर नरेंदर मो आरोप से इंकार कर दिया है, इसमें इंटरनेट मीडिया प्लेटफॉर्म पर दुबे ने एक्स पर एक पोस्ट में लिखा कि लोगपाल ने मेरी सिकायत पर राश्टी सुरक्षा को गिरवी रखकर ब्रश्टाचार करने की आरोपित सांसत महुआ मोहित्रा के विरुद्ध आज CBI जाज का आदिस दिया है, नेक्स निउस पर आते हैं, उच्च सिक्षा में भारत ने चीन को पशाड़ा, QS, A.C.I. University Ranking में भारत ने चीन को पीछे छोड़ दिया है, इस सुची में जहां भारत के 148 विस्विद्याले सामिल किये गए हैं, वहीं चीन के 133 और जाप के 96 विस्विद्याले हैं, इस बार पिछले साल की तुलना में 37 भारती विस्विद्याले ज्यादा हैं, भारत ने आउट ब्राउंड student mobility याने विदेश जाने वाले चातरों को भी उपलब्दी हासिल की है, अमेरिका में सिक्षा प्राप करने वाले चातरों की संख्या में लेखनी व्रदी के साथ भारत 15 वर्सों में पहली बार चीन से आगे निकल गया है, खास बात इसमें ये है कि 2014 के QSACI उनिविश्टी रैंकिंग में मात्र 16 भारती संस्था ही सामिल थे, वो द्वार को जारी रैंकिंग के मताबिक इस सूची में सबसे ज्यादा उनिविश् खड़कपूर और कानपूर ने एसिया के सीर्स सो संस्थानों में ये मुकाम हासिल किया है, देश में IIT बॉंबे ने अपना सीर्स स्थान बरकरार रखा है, QS में वरिश्ट उपाध्यक्ष बेन सौटर ने कहा कि QS रैंकिंग में भारती विस्विध्यालों की बढ़ती सं आती है, नेक्स्ट निउस पर आते हैं, अधानी समू के कॉलंबो पोर्ट प्रोजेक्ट में अमेरिका करेगा 55 करोन डॉलर निवेस, देखिए स्रिलंका के पोर्ट पर जब चीन की गतिविधियां लगातार बढ़ रही हैं तब वहां भारत की निजी छेत्र की कंपनी अध अधर का भी अब ज़्यादा तेजी से आकर लेता दिख रहा है, अमेरिकी एजनसी इंटरनेशनल डेवलोप्मेंट फाइनेंस कार्पोरेशन ने कॉलंबो पोर्ट के पास बनाय जा रहे हैं कंटेनर टर्मिनल में 55.3 करोन डॉलर के निवेस का फैसला किया है, भारती कंपन सिरलंका में चीन की तरफ से निर्मित हमन टोटा पोर्ट का एक माकूल जवाब हो सकता है, भारी वित्तिय संकट से उबरने की कोशिस में जुटे, सिरलंका को इन दोनों परियोजनाओं से खासा आर्थिक लाब होने की उम्मीद है, 8.9.23 को अधानी समूँ की तरफ से बता संसत का सीत कालिन सत्र दिसंबर के दूसरे सत्ता में सुरू होने की संभावना है, सत्र क्रिस्मस से पहले समाप्त हो सकता है, बुद्ध्वार को बताया गया कि सत्र तीन दिसंबर को पांच राजियों में वोटों की गिंती के साथ, तीन दिन बात सुरू हो सकता है, बारति इन रिपोर्टों को स्विकार किया जो IPC, CRPC और IAS की जगा लेंगे जिससे सीथ सत्र में प्रस्तावित भारतिय निया सहीता, नागरिक सुरक्चा सहीता और सुरक्चा सहीता के पारित होने का मार्क प्रसस्त होगा अब My GOV एप पर यानि की My Government एप पर खेल सकेंगे ऑनलाइन गेम, एलेक्र्टोनिक्स और सुचना प्रदोगे की मंत्राले के अधीन काम करने वाले My GOV एप पर अब ऑनलाइन गेम भी खेल सकेंगे, सरकारी नीतियों से लेकर लोगों के कौशल विकास और ग्यान वर्धन को ध Microsoft विक्सित, Microsite विक्सित करेगा, जिस पर भारतिय नागरिक खुद को पंजीकरत गेम खेल सकेंगे, गेम खेलने की सुवधा Mobile World Desktop दोनों पर होगी, मंत्राले के मताबिक राश्टी हिट से जुड़े, विबिन ने थीम को ध्यान में रखते हुए My GOV के लिए गेमिंग एज सिक्षा नीती, क्रसी नीती, मेरी संस्कृती, मेरा अभिमान, ग्रामिड विकास, सुक्ष्टा मिसन एवं हमारे युद्ध के नायक सामिल हैं, इसके अलावा पजल गेम, वर्ल्ड गेम, सुटिंग गेम, रेसिंग जैसे कई गेम इसमें खेलने को मिलेंगे इसराइल हमास युद्ध समाप्त कराने में योगदान दे भारत, मलेशिया, मलेशिया की विदेश मंतरी जाबरी अब्दुल कादिर ने कहा है कि मलेशिया, भारत और समान विचारधारा वाले अन्य देसों को इसराइल हमास युद्ध समाप्त करने में योगदान देना च चिंता का विशय है, भारत के तीन दिन के दोरे पर आएकादिर ने कहा कि गाजा में युद्ध तत्काल रुखना चाहिए और प्रभावितो एक तक साहिता पहुचाने के लिए मानुविये गलियारा जल्दी खोला जाना चाहिए कादिर ने कहा कि मंगलवार साम को विदेश मंत्री एस जैसंकर के साथ उनकी बात चीत में इसराइल हमास संगर्स पर व्यापक चर्चा होई है भारत में विदेशी विस्विद्यालों की इस्थापना के लिए UGC ने की नियमों की घोशना की है UGC के अनुसार विदेशी विस्विद्याले भारत में परिसर इस्थापित कर सकते हैं बसरते वे वेक्तिकत रूप से पातरता माप दंडों को पूरा करते हों विदेशी विश्विद्याले भारत में एक से अधिक परिसर भी इस्थापित कर सकते हैं उसके लिए अलग से आवेदन करना होगा नियमों का उद्देश्च नई सिक्षा नीती की सिफारिसों के अनुरूप भारत में विदेशी उच्च सेक्षणिक संस्थानों के प्रवेश को सुविधा जनक बनाना वदेश में उच्च सिक्षा को अंतराश्ट्री आयाम परदान करना है UGC के अध्यक्ष एम जग्दीश कुमार ने कहा कि इन नियमों का उद्देश यह सुनिश्चित करना है कि भारत में दी जाने वाली सिक्षा मूल देश के मुख परिसर के बराबर है नियमों के अनुसार भारत में कैंपस स्थापित करने के एक्षुक विदेशी संस्थानों को समय समय पर UGC द्वरा तै की गई वैस्विक रैंकिंग की समग्र स्रेणी में सीर्स 500 के भीतर एक इस्थान हासिल करना चाहिए वैस्विक रैंकिंग की विसेवार स्रेणी में 500 और किसी विसेश छेतर में उत्करष्ट विसेश सक्गिता होनी चाहिए जैसा की समय समय पर आयोग द्वारा तै किया जाता है नेक्श निउस पर आते हैं भारत और अमेरिका के बीच नई दिल्ली में मंत्री स्तरिय वारता कल अमेरिका और भारत इस सप्ता नई दिल्ली में पांचवी अमेरिकी भारत 2 प्लस 2 मंत्री स्तरिय वारता का आयोजन करेंगे इस दोरान अमेर्की विदेश और रक्षा मंत्री भारती समकक्षों के साथ 10 नौंबर को वारता में अपने संबंदों को और गहरा करने के लिए अपनी प्रतिबद्धता दोराएंगे दोनों देश मुफ्त और खुले एशिया प्रसांद छेत्र को लेकर विचार साजा करेंगे और अपनी वैस्विक साज़दारी को लेकर अपनी द्रणता का आधार त्यार करेंगे इसके अलावा हमास इसराइल और रूस यूक्रेन संघर्ज को लेकर भी चर्चा हो सकती है तिंके साथ वारता के अलावा अन्य वरिष्ट अधिकारियों से भी इसमें बात करेंगे या उनसे मिलेंगे प्रधान मंत्री ने भारत के पेटेंट आवेदनों में व्रधी को सराहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने बुद्धवार को कहा कि भारत में पेटेंट आवेधनों में व्रधी यहां के युवाओं में नमोन वेश को लेकर बढ़ते उत्साह को दरसाती है और आने वाले समय के लिए यह बेहत सकरात्मक संकेत है प्रधान मंत्री विश्ववादिक संपदा संगठन की एक रिपोर्ट पर प्रत्रिक्रिया दे रहे थे जिससे कहा गया कि भारत के निवासियों द्वारा पेटेंट आवेधनों में 2022 में 31.6% की व्रधी हुई है जो सीर्स 10 पेटेंट आवेधक देशों में किसी भी अन देश की तुलना में अधिक है एर इंडिया की एतिहासिक इमारत को खरीदेगी महराष्ट सरकार महराष्ट सरकार 1600 करोड रुपए में अरब सागर के तट पर नरिमन पॉइंट पर इस्टित एर इंडिया की एतिहासिक इमारत को खरीदेगी बुद्धवार को एकना सिंदे के दक्षिता में हुई कैबिनेट बैठक में इस प्रस्ताओं को मंजूरी दे दी गई है नौमर 2013 में एर इंडिया इसे इमारत को खाली कर अपना मुख्याले नई दिल्ली ले गई थी इस सरकार इस इमारत को जल से जल अपने कबजे में लेना चाहती है और इसके लिए उसने एर इंडिया के तमाम सुल्क को माफ करने का निर्ले लिया है इस गया इमारत महराष्ट विधान सभा और मंत्राले से मातर 100 मीटर की दूरी परिश्टित है इमारत का एक अनूठा पहल हुए है कि इसमें एक नीजी लिफ्ट है जो नीचे से सीर्स फ्लोर तक जाती है इसे ततकालिंग एर इंडिया चेर्मेन के लिए लगाया गया था उस समय की बात है जब विमानन कंपनी की कमान सरकार के पास थी इमारत को खरीदने के बाद महराज सरकार को अपने आफिसों के लिए 46,500 वर्ग मीटर की जगा मिल जाएगी 2012 में सच्वाले में आग लगने के बाद कई विभागों का कामकाज प्रभावित हो गया था नेक्स नीउस पर आते हैं नेक्स नीउस पर आते हैं कि सभी के वहन करने लायक हो बिजली की दरें तब केंद्री बिजली मंतरी आरके सिंग ने कहा कि राज बिजली दरें तै करते समय इस बात का ध्यान रखें कि उसे सभी वहन कर सके राज्यों के बिजली मंत्रियों की बैठक को समुदित करते हुए सिंग ने कहा कि समय पर बिजली सुल्क तै करने का मतलब यह है कि हर वर्स मार्च के अगले वित भर्स के लिए बिजली की धर्षिट्रह तै हो जाए। आयोजित इस बैठक में देश में बिजली की मांग को लेकर भी विस्तार से चर्चा हुई है Next News है कि S&P ने भारत की व्रद्धी दरका अनुमान 6% पर रखा है S&P Global Ratings ने बुद्धवार को कहा कि भारत की अर्थवयस्ता की व्रद्धी का मजबूत record है और उसने चालो वित्वर्स में 6% की विकास दरका अनुमान बरकरार रखा है S&P ने एशिया प्रसांत क्रेडिट आउटलुक 2024 में Slowing Dragons Ratings Tigers सीर्शक वाली एक रिपोर्ट में कहा है कि अनुकूल जनसंख की ये और उत्पादक्ता व्रद्धी सुधार के आवशक का रखें वित्वर्स 2024-25 और 2026 में व्रद्धी दर 6.9% रहेगी रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत की आर्थिक व्रद्धी काफी हद तक दिख रही है अमेरिका इस्टित रेटिंग एजनसी के अनुसार व्रद्धी बाजार के भरोसे वा राजस्व स्रजन का समर्थन करती है उनका मानना है कि ब्याजदरों की इस्टिती अगले कुछ साल में भारत के रिण के रुख के लिए महतपूर्ण रहेगी भारत और्गेनिक्स लाउंच पांच वर्सों में बनेगा वेशिक ब्रांड ग्रह एवं सहैकारिता मंत्रियामिससा ने नुसरजित नेशनल को ऑपरेटिब और्गेनिक्स लिमिंटेड का भारत और्गेनिक ब्रांड जारी कर दिया है और पांच वर्सों में यह ब्रांड और भरोसे मंद बनकर उभरेगा जैवी खेती से जुड़े किसानों को प्लेटफॉर्म देने एवं उनके उत्पादों की मार्केटिंग के लिए उनकी स्थापना की गई है उत्पादों के मुनाफ़े का 50% लगू किसानों तक पहुशाना भी इसका उत्देश्य है भारत औरगेनिक के 6 उत्पादों को भी बहुत दुबार से बजार में उतारा गया है जो मदर डेरी के 150 आउटलेट्स वो ऑनलाइन बिकने लगे हैं दिसंबर तक 20 उत्पाद उतारे जाएंगे नेक्स पेज है इंटरनेशनल पेज जिसमें हमास और इसराइल का युद्ध है और उसके बाद फिर युद्ध रोकने में भारत की महत्पूर्ण भूमिका हो सकती है इसको भी हम डिसकस कर चुके हैं चलिए ये एक निउस देख लेते हैं कि ब्रिटन के I.C.E. क पहली बार एक भारतवनसी अनुसा साह को संस्था का अध्यक्ष बनाया है यह सिविल इंजीनियर का स्वतंत्र प्रोफेशनल एसोसियेशन है जिसे 95,000 सदस्ये हैं संस्था के 169 अध्यक्ष के रूप में साह ने मंगलवार साम को I.C.E. के लंदन मुख्याले में प्रकृत संधित करने और नित्रत्तो करने का 22 वर्सों का अनुभव है चलिए तो यह आज का 9 नुवंबर 2023 का दैनिक जागरान का राष्टे से नस्क्रन था I.C.E. आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजेगा वीडिय